नमस्कार दोस्तों तो आज हम करते हैं पालक की हार्वेस्ट जो की साइज में देखी कितना बड़ा हो रहा है और यह है वही बहता और गयनिक पालक जो मैंने बोया था तो आज मैं आपको इसकी हार्वेस्टिंग करते हैं कुछ दिन से टाइम नहीं लगा था बच्चे आए दोस्तों मैं यह कौँगे कि हमेना थोड़ी बहुत सब्जी तो अपने इसके लगानी चाहिए ताकि जैसे अभी क्या है कल परस्वाम ने बीन्स बना ली थी इस दिन घर के बैंगन बना लिये थे और नहीं मों राज हम घर की अड़ी आलू पालक बनाएंगे जो कि बजार से लाते थे में इतना फ्रैस पालक मेंता भी नहीं और यहां पर हम बना रहे हैं अब अपना या ताजा-जा तोड़ेंगे और ताजा-जा बनाएंगे अभी मैं आपसे बात करते करते के भील भी काड़ी थ तो रास अलागताई नहीं पिसने वीचिए बेले लिए लिए बेले लिए बेले लिए लिए यह बीचिना मक्का है यह कुछ ऐसे उगवी जाता है यह हमें निकालना भी होगा और यह चोट अशा थर्मा कोल है को ज्यादा बड़ा मतलब यह नहीं कि हमें बहुत बड़ी क्यारी में यह उसमें बो रखा पर हमारे जितना इसमें से निकली आएगा पालत ना यह देखें दोस्तों एक पेड़ से अगर हमें इतने पत्ते मिलते हैं तो जो कम सब्जी खाते हैं उनके लिए तिसमें कालू डाल के बहुत अच्छी सब्जी बन जाएगी नहीं तिसमें पराठा तो बनी जाएगा यह सब्कराइं ने अंत्वंचि आटे नितना निकल रहा है और एक बन जीअरा नहीं कहीं थाएं नहीं किसी किसी क्यारी मतलब कहीं पर बिप्र परcles ज्यूब से कहीं वर्ज मिर्ची ऐसे इस तरह से हर सब्सक्राय और आपज़ी को अर्व 시들 आया है इसको ये इतना सारा पालग निकल गया वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेर और सब्सक्राइब कीजिएगा धन्यावाद